मैं गोरो अजादे बचावां दोल से आपका स्वागत करता हूँ एक ऐसे प्रयोग में जिसमें हम जानेंगे कि आरो का पानी हमारे लिए कितना खतरनाक है और हमें आरो का पानी नहीं पिलना चाहिए इसकी प्रयोग के लिए हमें एक बल्ब है बिजनी में लगा हुआ उसके बाद है दूद उसके बाद है सिंपल जो हमारे हैंड़क का पानी उसके बाद है आरो वाटर और ये है गो मुत्र तो सबसे पहले हम देखेंगे कि बल्ब ये जगरा है और जब हमें आरो का पानी पीते हैं तो आरो के जब मशीन से फिल्टर होगा निकलता तो उसमें कुछ भी मिनरल्स बिल्कुल भी नहीं रहते हैं तो उसका मैं एक्सपरिमेट करके आपको दिखा रहा हूँ ये देखिए अब है हमारा ये जो सिंपल पानी है उसके अंदर मिनरल्स हैं उसके काण ही हमारे बल्ब जग रहा है लेकिन अगर हम इसी को अगर हम आरो के पानी में डालते हैं तो बिल्कुल भी बल्ब नहीं जगेगा ये इसके बिल्कुल ही मिनरल, बिल्कुल साफ होच गे इस पानी के अंदर कुछ भी नहीं है और हमारे पीने के लाइक ही नहीं है कब हम घर में दूज कीते हैं तो उसमें भी बल्व भुज़ग जाएगा क्योंकि इसके मिनरल्स हैं आयरेन हैं केल्सिय में इसके अंदर सब कुछ है लेकिन वह ही अगर हम इसमें डालेंगे तो यह बिल्कुल ही खाली है आप बिल्कुल देख रहे हैं और हम एक और परियोग करते हैं ये आरों का पानी नेकर माने मैं कुल्च कर्यंट नहीं वावा अगर मैं अगर मैं इसके अंदर ही डालेंगा हो तो मिझे जटका लगेगा तो मैं इसमें नहीं डालूँगा तो मैं एक और परियोग करना चाहूँगा यह देखो करण ट्रीन लग रहा मुझे क्योंकि इसके अंदर कोई इच्छी है नहीं आइरेन कैल्सियूम कुछी मिदल्स नहीं है इसके अंदर मगर गोमुत्र डालता हूं यह देखिए बिल्कुल थोड़ा सा मैंने डाला है और यह बल्ब जग गया मतलब मेरा कहने का तक पर यह है कि घर में आप बिल्कुल भी आरो वाटर यूज मत कीजिए अगर आपके पास बिल्कुल भी और कोई पानी नहीं है पीने के लिए तो थोड़ा उसके नदर गोमुत